दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राज कपूर और मंदाकिनी की फ़िल्म राम तेरी गंगा मैली की। राम तेरी गंगा मैली 16 अगस्त साल उन्नीस को बॉक्स ऑफ़िस पर रिलीज़ हुई थी और आज है 16 अगस्त साल 2019। इस फ़िल्म ने अपने 34 साल पूरे कर लिए हैं। तो इस फ़िल्म से जुड़ी कुछ ऐसी बातें हम आपको बताने वाले हैं, बहुत ही दिलचस्प बातें हैं जो शायद आपको अच्छी लगेंगी और आपने ना सुनी हो। तो दोस्तों, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ फ़िल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, राज कपूर को भारतीय सिनेमा का शोमैन कहा जाता था, पर क्या आपने ऐसा सोचा है कि ऐसा सिर्फ़ उन्हें ही क्यों कहा जाता था? क्योंकि उस दौर में उनकी फ़िल्में समाज पर एक गहरी छाप छोड़ती थी। वो अपनी फ़िल्मों से समाज की हकीकत से लोगों को रूबरू कराते थे। और एक ऐसी ही फ़िल्म थी राम तेरी गंगा मैली, जिसके बेमिसाल चौंतीस साल पूरे हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इस फ़िल्म से जुड़ी कुछ अद्भुत बातें। दोस्तों, आपको ये जानकर बेहद हैरानी होगी कि ये फ़िल्म साल उन्नीस में नहीं बल्कि साल उन्नीस सौ उनसठ में ही बन गई थी। ये बात थोड़ी हैरान कर देने वाली ज़रूर है, लेकिन राज कपूर ने फ़िल्म राम तेरी गंगा मैली को साल उन्नीस सौ उनसठ में ही बना लिया था। दरअसल साल उन्नीस सौ उनसठ में राज कपूर एक फ़िल्म बना रहे थे जिस देश में गंगा बहती है। उस फ़िल्म की शूटिंग के दौरान ही उन्होंने फ़िल्म राम तेरी गंगा मैली का आइडिया अपने दिमाग में बना लिया था, जिसे 26 साल बाद राज कपूर ने इस आइकॉनिक फ़िल्म को पर्दे पर उतारा। दोस्तों, अगर बात करें राम तेरी गंगा मैली फ़िल्म की, तो ये फ़िल्म काफ़ी विवादों में भी रही थी। साल उन्नीस सौ पिचासी में आई फ़िल्म राम तेरी गंगा मैली उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म थी। बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर इस फ़िल्म ने साढ़े नौ करोड़ रुपए की कमाई करके इतिहास रच दिया था और ये फ़िल्म हुई थी बॉक्स ऑफ़िस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर। फ़िल्म के गाने, फ़िल्म की कहानी और फ़िल्म की स्टार कास्ट हर किसी को फ़िल्म के लिए सराहा गया था, लेकिन फ़िल्म को कई विवादों का सामना भी करना पड़ा था, जिसका कारण था फ़िल्म में मौजूद दो बोल्ड सीन। पहला, जहां मंदाकिनी को झरने के पास सफेद साड़ी में नहाते दिखाया गया था और दूसरा सीन था बच्चे को स्तनपान कराने का। मंदाकिनी के इन दोनों सीन्स पर रातों रात बॉलीवुड में तहलका मच गया था, जिसकी काफी आलोचना भी हुई थी। इसके बावजूद फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा रिस्पांस हासिल किया और साथ ही पांच फिल्म फेयर अवार्ड्स भी अपने नाम किए। दोस्तों, राज कपूर को आखिर क्यों पसंद थी सफेद साड़ी, इसके बारे में आज खुलासा करते हैं। चाहे इसे लकी चरम कहो या कोई जादू, पर राज कपूर की फ़िल्म में लीड एक्ट्रेस एक बार तो सफ़ेद साड़ी में ज़रूर नजर आती थी। ऐसी ही फ़िल्म राम तेरी गंगा मैली में मंदाकिनी ने भी सफ़ेद साड़ी पहनी थी।
ऐसा राज कपूर इसलिए करते थे क्योंकि एक बार उन्होंने अपनी पत्नी कृष्णा को एक सफ़ेद साड़ी तोहफे में दी थी। जब कृष्णा ने वो साड़ी पहनी तो राज कपूर को वो काफ़ी खूबसूरत लगी, जिसके बाद से उन्होंने अपनी हर फिल्म में हीरोइन को सफ़ेद साड़ी में पर्दे पर दिखाया। दोस्तों, अगर बात करें इसकी, इस फिल्म की स्टार कास्ट की, तो इस फिल्म की स्टार कास्ट जैसे खो गई। उन दिनों राज कपूर की फिल्मों का हिस्सा होना गर्व की बात मानी जाती थी। उन्होंने इंडस्ट्री को कई सुपरस्टार भी दिए और साथ ही कई स्टार्स की डूबती नैया को भी पार लगाया, जिसमें सबसे पहला नाम आता है उनके बेटे राजीव कपूर का। फिल्म तो हिट रही, लेकिन इसकी स्टार कास्ट फ्लॉप साबित हुई। 16 अगस्त साल उन्नीस में रिलीज हुई फिल्म राम तेरी गंगा मैली में राजीव के अपोजिट मंदाकिनी थी। हालांकि वो उसी फिल्म में मेरा साथी और आर पार में नजर आई थी, लेकिन मंदाकिनी को हमेशा राज कपूर की खोज माना जाता था। इन दोनों के अलावा फिल्म में एक और खूबसूरत एक्ट्रेस भी दिव्या राणा। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि इन तीनों का फिल्मों जो फिल्मी करियर था वो आगे नहीं बढ़ पाया। अगर बात करें राजीव कपूर ने, तो राज राजीव कपूर ने फिल्म राम तेरी गंगा मैली से बॉलीवुड में पहचान तो बना ली, पर चौदह फिल्में करके वो भी इंडस्ट्री की चकाचौंध से दूर हो गए थे। और इस फिल्म की हाईलाइट रही थी मंदाकिनी। महज 22 साल की उम्र में मंदाकिनी ने पर्दे पर बोल्ड सीन कर सबको हैरान कर दिया था। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड का बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब भी मिला था। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से अफेयर के चलते उनका करियर भी तबाह हो गया था। तो दोस्तों, ये कुछ बातें थी फिल्म राम तेरी गंगा मैली की जो हमने आपके लिए बताई है। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी है ये बातें और राम तेरी गंगा मैली फिल्म आपको कैसे लगती है और कितनी बार देखी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.